SLO 10.1.6 पढ़ेंगे। Describe that damping progressively reduces the amplitude of oscillations. Damped oscillations क्या होता है? The oscillations of a system in the presence of some resistive force are damped oscillations. पहले हम जो ऑसिलेटरी मोशन पढ़ के आए हैं या ऑसिलेशंस जो हमने पढ़ी थी वो अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस पढ़ी थी। वो अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस कैसे थी और डैम्प्ड ऑसिलेशंस क्या होती हैं वो पढ़ेंगे। अब डैम्प्ड ऑसिलेशंस क्या होती हैं? कोई भी ऑब्जेक्ट ऑसिलेट करे, ये let suppose ball and ball example वाला मैंने लिया है, तो ये जैसे ही ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पे लेके जाएंगे एक्सट्रीम पोजीशन पे, ये फिर से क्या आएगा, मीन पोजीशन की तरफ आएगा और ये फिर यहाँ पे जाएगा दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन पे। अब ये क्या करेगा, ये फिर से यहाँ पे जाएगा और फिर यहाँ से वापस आएगा, अपने एम्पलीट्यूड को तब्दील करेगा, फिर ये यहाँ पे आएगा, फिर ये यहाँ से जाएगा, फिर यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे जाके यहाँ पे आएगा। ऐसे ही अपने एम्पलीट्यूड को क्या करता जाएगा, रिड्यूस करता जाएगा। क्यों रिड्यूस करेगा? क्योंकि यहाँ पे जो इसकी एनर्जी थी ना बॉल की, वो जो एनर्जी थी बॉल की वो रेजिस्टिव फोर्सेस की वजह से कम होती गई। रेजिस्टिव फोर्सेस यहाँ पे कौन सा था? फ्रिक्शन था इस बाल के बीच में और बाउल के बीच में। बाउल और बॉल के बीच में जो फोर्स था, रेजिस्टिव फोर्स, वो था frictional force, force of friction. Friction क्या होती है? फ्रिक्शन जो होती है वो friction opposes the motion of object. क्या करती है? Opposes the motion of object, motion of object. जिस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट मूव करता है उसके बिल्कुल अपोजिट वो फोर्स लगती है। जैसे कि ये बाल है, एक सीधे सरफेस पे जा रहा है, बाल की रोटेशन इस तरफ है तो ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन पीछे की तरफ लगेगा, यानी जो भी मोशन होगी उसको रोकना चाहेगा। अब ये क्या करेगा, जब बाल इस एक्सट्रीम पोजीशन पे था तो यहाँ पे इसकी एम्पलीट्यूड क्या थी, लेट सपोज यहाँ पे इसकी एम्पलीट्यूड थी 5 मीटर। जब ये एक वाइब्रेशन कंप्लीट कर गया, उसके बाद जब दूसरी बार आया तो इसकी एम्पलीट्यूड क्या बनी, 4 मीटर, तो एम्पलीट्यूड कम होती गई। जब दूसरी तीसरी बार आया तो इसकी 3 मीटर बनी। ठीक है, तो इस फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स किस किस के बीच में है, यहाँ पे जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो बाल के सरफेस और बाउल के सरफेस, दोनों के सरफेस के बीच में फ्रिक्शन है। अब बाल यहाँ की तरफ मूव करना स्टार्ट कर रहा है तो फ्रिक्शनल फोर्स पीछे की तरफ लग रही है, तो ये क्या कर रहा है, इसके मोशन को अपोज कर रहा है, तो इसकी एनर्जी को कम कर रहा है। ठीक है, जब एनर्जी को कम कर रहा है तो ऑब्जेक्ट क्या करेगा, अपनी ऑसिलेशंस को कम करता जाएगा। तो जब ऑसिलेशंस को कम करता जाएगा तो क्या होगा, इसकी जो एम्पलीट्यूड होगी वो कम होती जाएगी। ठीक है, ऑसिलेशंस इन केस ऑसिलेशंस का मैं एम्पलीट्यूड कह रहा हूँ, ऑसिलेशंस वही रहेंगी, ऑसिलेशंस पहले 10 बार करेगा फिर भी 10 बार कर सकता है, लेकिन वो जो ऑसिलेशंस का एम्पलीट्यूड है वो एम्पलीट्यूड रिड्यूस करेगा। वेव के फॉर्म में देखते हैं।
ये वेव है, पहले जो एम्पलीट्यूड बना वो इतना बना, अब दूसरी बार बनेगा वो इससे कुछ कम बनेगा, फिर इससे कुछ कम, और फिर इससे कुछ कम, फिर इससे कुछ कम, फिर इससे कुछ कम, ऐसे जो है इसकी एम्पलीट्यूड की वैल्यू क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, एम्पलीट्यूड की वैल्यू कम होती जाएगी। तो किस वजह से एम्पलीट्यूड की वैल्यू कम होती जाएगी? एम्पलीट्यूड की वैल्यू कम होती जाएगी due to some resistive forces, and resistive forces के बीच में क्या था, वो था force of friction between ball and bowl, ठीक है। तो इसी रेजिस्टिव फोर्स की वजह से इसकी एम्पलीट्यूड जो हुई वो कम होती गई, इसी वजह से इस मोशन को डैम्प्ड ओसिलेशन कहते हैं। वो ओसिलेशन जिसमें कुछ रेजिस्टिव फोर्स की प्रेजेंस में ओसिलेशंस हों, ठीक है, ओसिलेशंस जो कुछ रेजिस्टिव फोर्स की प्रेजेंस में हो तो उसको डैम्प्ड ओसिलेशंस कहते हैं। अब ये, ये जो हमारे पास बाइक होती है या कार होती है उसमें जो शॉक्स लगे होते हैं, जब भी किसी बम्प के ऊपर जाते हैं तो वो क्या करती है, वायोलेंटली वाइब्रेट करना स्टार्ट करती है। गाड़ी जब बम्प के ऊपर जाती है ना, एक सीधा रास्ता होता है, सीधा रास्ता आके एक बम्प आ जाता है जहाँ से गाड़ी गुजर करती है, तो वो जो शॉक्स होते हैं लगे हुए होते हैं टायर्स के ऊपर, तो वो जो होते हैं बॉडी से कनेक्टेड होते हैं और दूसरी जो रिम होती है, ठीक है, उसमें, अ, व्हील में उसके साथ अटैच्ड होते हैं। तो उसमें अंदर एक पिस्टन लगा होता है, उस पिस्टन में क्या होता है कि ऑयल, अ, उसमें अंदर होता है, अ, शॉक में। तो मैं यहाँ पे आपको डायग्राम दिखा रहा हूँ बुक से, ये देखें, ये एक शॉक एब्जॉर्बर है। तो ये नीचे वाला हिस्सा, हिस्सा जो होता है ये टायर के साथ कनेक्ट होता है, रिम के साथ, और ये कार की बॉडी के साथ कनेक्ट होता है, ठीक है। यहाँ पे अंदर क्या है, ये एक पिस्टन है, ठीक है, पिस्टन है, और इसमें जो ये रेड वाला ये क्या है, ऑरेंज वाला ये लिक्विड भरा पड़ा है, इसमें जो ऑयल होता है वो होता है। अब क्या होगा, जैसे ही कार एक बम्प के ऊपर जाएगी ऐसे, तो ये क्या होगा, ये पिस्टन नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है। जब नीचे की तरफ जाएगा तो इस ऑयल पे फोर्स लगेगी, ऑयल ऊपर चला जाएगा, ऑयल क्या चाहेगा, ऊपर जाएगा और पिस्टन नीचे आ जाएगा। और जब ये कार इसको क्रॉस करेगी तो पिस्टन जब ऊपर जाएगा, फिर भी वहाँ पे ऊपर लिक्विड था, ऊपर लिक्विड था तो लिक्विड फिर भी इसको नीचे की तरफ फोर्स लगा रहा होगा। तो जैसे ही हमारे पास ये लिक्विड क्या है, ये लिक्विड इसको रेजिस्ट कर रहा है, रेजिस्ट मतलब लिक्विड में जो फोर्स होती है वो कौन सी होती है, वहाँ पे एक विस्कस फोर्स होता है, उस फोर्स की वजह से इस पिस्टन को जो वाइब्रेट करना था, अ, जल्दी में वाइब्रेट कर, करना था, वो जो जल्दी में वाइब्रेशन होगी वो नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टिव फोर्स है ऑयल का। तो यहाँ पे ऑयल इसको क्या करेगा, पिस्टन को आहिस्ते आहिस्ते मूव करवाएगा और इसकी एनर्जी को रिड्यूस करेगा, पिस्टन की एनर्जी को रिड्यूस करेगा और ये आहिस्ते आहिस्ते जो है ना वो वाइब्रेट करेगा। और ऐसे ही जब हम कार से बम्प के ऊपर गुजरते हैं तो हमें थोड़ी सी वाइब्रेशन फील होती है।
और ये जो मोशन होगी पिस्टन की, ठीक है, जो एनर्जी कम कर रही होगी वो एनर्जी इस ऑयल को मिलेगी, ऑयल हीट अप हो जाएगा, ऑयल गर्म हो जाएगा। तो वो जो है मैकेनिकल एनर्जी जो पिस्टन की थी वो ऑयल की हीट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ऐसे ही हमारे पास ये सिंपल सॉरी डैम्प्ड ऑसिलेशंस होती हैं। यहाँ पे ऊपर डायग्राम में देखें, ये एक डायग्राम है, इसमें देखें पहले वाला जो एम्पलीट्यूड था वो बहुत ज़्यादा था, अब नीचे वाला थोड़ा कम, फिर ऊपर वाला थोड़ा कम, फिर नीचे वाला थोड़ा कम, और फिर कम और उससे ज़्यादा कम। तो ये क्या होता जाएगा, डिक्रीजिंग एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड डिक्रीज़ होता जाएगा, ठीक है। जैसे ही टाइम गुजरता जाएगा, जैसे ही फोर्स इस पर लगती रहेगी पिस्टन पे, तो इसकी एम्पलीट्यूड क्या होगी, कम होती जाएगी, एनर्जी कम होती जाएगी तो उसकी एम्पलीट्यूड भी कम होती जाएगी। तो इसी मोशंस को हम क्या कहते हैं, डैम्प्ड ऑसिलेशन कहते हैं। पहले जो हम फोर्सेस पढ़े थे, हमने एग्जांपल्स पढ़े थे, जैसे मोशन ऑफ पेंडुलम था, ये सिंपल पेंडुलम की मोशन थी। वो हमने क्या देखा था कि ये सिंपल पेंडुलम है, ये वाइब्रेट करता रहता है, वाइब्रेट अपनी मीन पोजीशन के बीच में करता रहता है, ए और बी के बीच में वाइब्रेट करता रहता है। तो इसकी जो एम्पलीट्यूड थी वो क्या थी, वो चेंज नहीं हो रही थी। तो ये अनडैम्प्ड था, जो हम पहले पढ़ चुके सिंपल हार्मोनिक मोशन में, अनडैम्प्ड ऑसिलेशन। अब प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में आपके पास ऐसी कोई भी अनडैम्प्ड ऑसिलेशन नहीं मिलेगी। आप प्रैक्टिकल लाइफ में आएंगे, ऑसिलेशन लेंगे, ठीक है, एक सिंपल पेंडुलम बांधेंगे आप किसी के भी साथ, सिंपल पेंडुलम बांध देंगे तो ये बॉल जाएगा ऊपर यहाँ पे, फिर यहाँ पे आएगा, फिर आहिस्ते आहिस्ते इसकी एम्पलीट्यूड कम होती जाएगी और ये आखिर में रेस्ट में आ जाएगा। तो ये अनडैम्प्ड ये डैम्प्ड ऑसिलेशन थी। प्रैक्टिकल लाइफ में आपको ये ऑसिलेशंस मिलेंगी। अब यहाँ पे पेंडुलम के पास कौन सी फ्रिक्शन फोर्स थी, यहाँ पे एयर रेजिस्टेंस थी, और एयर रेजिस्टेंस वाला जो फोर्स होता है जो रुकावट डालता है मोशन में, उसको हम फ्लूइड फ्रिक्शन भी कहते हैं, फ्लूइड फ्रिक्शन। अब फ्लूइड फ्रिक्शन, फ्लूइड लफ्ज़ जो होता है यूज़, वो लिक्विड के लिए भी यूज़ होता है और गैस के लिए भी यूज़ होता है। फ्लूइड, फ्लूइड मीन्स फ्लो करना, और फ्लो जो है वो लिक्विड भी कर सकती है, गैस भी कर सकती है। तो इसी वजह से हम इसको फ्लूइड फ्रिक्शन कहेंगे। तो मोस्टली जो आप प्रैक्टिकल लाइफ में ऑसिलेशंस देखें तो वो, वो डैम्प्ड ऑसिलेशंस होंगी, उनका एम्पलीट्यूड आहिस्ते आहिस्ते कम होता जाएगा। और जो हम सिंपल हार्मोनिक मोशन में लेते हैं उनमें जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है, वो जो फ्रिक्शन वाला फोर्स होता है वो ज़ीरो कर देते हैं, उसमें कोई भी अपोजिशन नहीं होती, वो वाइब्रेट करता रहता है। तो ये था डैम्प्ड ऑसिलेशंस। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। जो चीज़ समझ में नहीं आई वो क्वेश्चन करी, क्वेश्चन आप कमेंट में पूछ सकते हैं, वो क्वेश्चन कमेंट में पूछें, इंशाल्लाह मैं आपको आ, अगर वॉइस में आपको समझ में आ गया तो वॉइस में, नहीं तो मैं वीडियो बना के भेजूँगा। Thank you.